किसी विद्वान ने कहा है कि तेज दौड़िए, यदि तेज दौड़ नहीं सकते तो तेज चलिए, यदि तेज नहीं चल सकते तो धीरे धीरे चलिए, यदि धीरे भी नहीं चल सकते तो रेंगिए, लेकिन रेंगिए जरूर, चलिए जरूर, जितना हो सकता है रेंग रेंग के चलिए, एकदम धीरे होकर के चलिए, लेकिन रुकना नहीं है, रुकना मना है, रुकना प्रकृति का अवरोधक है। यदि आप प्रोग्रेस करना चाहते हो तो रुक गए, इसका मतलब आपका मरण तय है, और यदि आप रेंग रहे हो तो भी आपका जीवन का जीना तय है। तो इस प्रकार किसी विद्वान ने कहा है कि मेहनत करते रहिए और सपने देखते रहिए और अपने ध्येय के प्रति, अपने लक्ष्य के प्रति आगे बढ़ते रहिए। हम राजस्थान के अपवाह तंत्र पढ़ रहे थे, राजस्थान के अपवाह तंत्र में हम चंबल नदी पढ़ रहे थे, चंबल नदी का जो पार्ट रह गया उसके बारे में हम पढ़ रहे थे। हम चंबल नदी के बारे में ये बता रहे थे कि चंबल नदी में कोटा, जो कोटा बैराज है, कोटा बैराज से लगा करके नयापुरा तक चंबल रिवर फ्रंट बढ़ रहा है, चंबल रिवर फ्रंट बन रहा है। ये दुनिया का सबसे लंबा रिवर फ्रंट होगा। भारत के लंबे रिवर फ्रंट में सबसे प्रथम स्थान है। ये 19 किलोमीटर रिवर फ्रंट होगा। रिवर फ्रंट ये है कि जैसे ये चंबल नदी है, इस चंबल नदी पे जो कोटा बैराज है, कोटा बैराज से लगा करके ये नयापुरा गांव तक है, और चंबल नदी के दोनों साइड में गार्डन बनाए जाएंगे और साफ सुथरा रखा जाएगा। नदी, शहर का नाला किसी भी प्रकार से नदी के अंदर गंदगी नहीं छोड़ें, इसकी व्यवस्था की जाएगी। इसे कहते हैं चंबल रिवर फ्रंट। ये 19 किलोमीटर लंबा है। विश्व का वर्तमान में सबसे लंबे रिवर फ्रंट में आता है हडसन नदी का। हडसन नदी न्यूयॉर्क शहर हडसन नदी के किनारे। ये हमारा उत्तरी अफ्रीका में ये कैलिफोर्निया, ये टेक्सास और ये ग्रेट लेक्स वाला भाग, और ये पड़ता है यूएसए। यूएसए की जो राजधानी है उस वो है वाशिंगटन, और सबसे बड़ा नगर है वो है न्यूयॉर्क। न्यूयॉर्क जिस नदी के किनारे है वो हडसन। हडसन नदी का जो रिवर फ्रंट है वो 12 किलोमीटर है और विश्व में सबसे बड़े रिवर फ्रंट में से एक है। इस प्रकार भारत में रिवर फ्रंट है, जैसे ये अपना इंडिया है, इंडिया के अंदर साबरमती नदी है और अहमदाबाद के अंदर रिवर फ्रंट बनाया गया Sabarmati river front. Sabarmati river front Bharat का पहला रिवर फ्रंट है, Sabarmati river front. Sabarmati river front के किनारे ही चाइना के शी जिनपिंग राष्ट्रपति मोदी से बात की थी। तो इस प्रकार भारत का पहला रिवर फ्रंट है वो साबरमती रिवर फ्रंट है। वर्तमान में राजस्थान में एक रिवर फ्रंट बन रहा है जिसे द्रव्यवती रिवर फ्रंट कहते हैं। ये कभी सरस्वती नदी का भाग था, द्रव्यवती नदी फ्रंट, द्रव्यवती रिवर फ्रंट है। इसे अमानी शाह का नाला भी कहते हैं। ये अमानी शाह के नाला जो प्राचीन सरस्वती नदी है उसके किनारे बिल्कुल सुंदर गार्डन का निर्माण करते हुए द्रव्यवती नदी का, द्रव्यवती रिवर फ्रंट का निर्माण किया गया। भारत में सबसे पहले साबरमती में बना था। और लंदन जिसके किनारे है वो टेम्स, टेम्स कभी विश्व की सबसे प्रदूषित नदी थी, लेकिन रिवर फ्रंट बन जाने के कारण विश्व की साफ सुथरी नदियों में स्थान पा चुकी है। तो इस प्रकार हडसन रिवर फ्रंट से राजस्थान का चंबल रिवर फ्रंट जो कोटा बैराज से नयापुरा तक है, राजस्थान का सबसे लंबा रिवर फ्रंट होगा। और इस रिवर फ्रंट के किनारे मीराबाई, दादू, संत दादू दयाल, तुलसीदास, उनके जो लिटरेचर पार्क लगाया जाएगा और विभिन्न देशों की यहाँ झांकियां सजेगी। एक इसमें यह है कि कोटा के अंदर हैंगिंग ब्रिज बना है। हैंगिंग ब्रिज, हैंगिंग ब्रिज क्या है कि जो चंबल नदी को पार करने के लिए जो पुल बनाया गया है वो छह लेन का है। छह लेन का एक पॉइंट चार किलोमीटर लंबा है। छह लेन का पुल बीच में चंबल नदी के अंदर किसी भी प्रकार का कोई स्तंभ नहीं बनाया गया, कोई खंभा नहीं रोपा गया है। बिल्कुल ये बड़े पोल पर, खंभों पर बड़ी बड़ी स्टील की केबलों के माध्यम से लटका करके बनाया गया है, इसलिए इसे कहते हैं हैंगिंग ब्रिज। भारत का सबसे पहला हैंगिंग ब्रिज है Howrah hanging bridge. Howrah hanging bridge, ये जो हावड़ा हैंगिंग ब्रिज है ये भारत का पहला हैंगिंग ब्रिज है। ये भारत का पहला हैंगिंग ब्रिज है। इस प्रकार ये इंडिया और यूं अपनी गंगा नदी बहती है। गंगा नदी के दो भाग हो जाते हैं जब ये पश्चिमी बंगाल में प्रवेश करती है। पश्चिमी बंगाल में प्रवेश करती है तो दो भाग हो जाती है। जो उत्तर का भाग है वो भागीरथी नदी कहलाता है और जो दक्षिण का भाग है उसे हुगली नदी कहते हैं। हुगली नदी पर बना हुआ अंग्रेजों के द्वारा बना है हावड़ा ब्रिज, जिसे हावड़ा हैंगिंग ब्रिज कहा जाता है। हावड़ा हैंगिंग ब्रिज कहा जाता है। ये हावड़ा को कलकत्ता से जोड़ता है, जिसे वर्तमान में कोलकाता कहा जाता है। ये कोलकाता को हावड़ा से जोड़ता है। ये हैंगिंग ब्रिज भारत का पहला हैंगिंग ब्रिज है, हावड़ा हैंगिंग ब्रिज। इस हावड़ा हैंगिंग ब्रिज का वर्तमान में नाम विद्यासागर सेतु है। विद्यासागर सेतु है। ये विद्यासागर सेतु उन्हीं के नाम पे बना है जिसे ईश्वर चंद्र विद्यासागर कहा जाता है। ईश्वर चंद्र विद्यासागर का बचपन का नाम ईश्वर चंद्र बंदोपाध्याय था, बंदोपाध्याय था। लेकिन ये बड़े विद्वान थे, इसलिए घर वालों ने इसे विद्या का सागर कहने लगे और इनका नाम हो गया ईश्वर चंद्र विद्यासागर। खूब सारी भाषाओं के जानकार थे, पारंगत थे, अध्ययन और अध्यापन में बड़ी रुचि थी। ये कलकत्ता के प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं। इस प्रकार ईश्वर चंद्र विद्यासागर एक विद्वान व्यक्तियों में आते हैं। अठारह में इन्होंने विधवा विवाह का समर्थन किया और विधवा विवाह का उदाहरण भी पेश किया। ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने अपने पुत्र का विवाह विधवा से करा करके विधवा विवाह को पर्सनल में लाए और विधवा विवाह को मुख्य धारा में लाने का काम अंग्रेजों के साथ मिलकर के ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने किया। ईश्वर चंद्र विद्यासागर को किसी विद्वान ने पूछा, किसी छात्र ने पूछा कि आप इस प्रकार बंदोपाध्याय से ईश्वर चंद्र विद्यासागर बने, ये यात्रा आपकी कैसे रही और किस प्रकार की रही? तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने बड़ा सुंदर जवाब दिया। उन्होंने कहा कि मैंने जीवन को एक ट्रेन माना और इसको माना कि मैं जीवन पथ पर यात्रा कर रहा हूँ। ट्रेन को एक जीवन के रूप में, अपने जीवन को एक ट्रेन के रूप में माना। इन्होंने कहा कि यदि स्टेशन जहां उतरने का, यानी कुछ बुराइयां यदि जीवन में आ जाएं और अपन अपने मुख्य धारा से उतरने की कोशिश करते हैं, उन्होंने ऐसे ही जीवन को इस रेल की पटरी माना और उन्होंने कहा कि जब भी मुझे जीवन पथ पर उतरने की बारी आई, यानी तब मैंने ये सोचा कि अगले स्टेशन पे कोई अच्छा व्यक्तित्व का धनी, कोई गुणवान व्यक्ति, कोई सुंदर लड़की मुझे गुलदस्ता लेकर के मेरा इंतजार कर रही होगी, मैं यहाँ नहीं उतरूंगा, यानी अगले स्टेशन पे उतरूंगा, यानी और मेहनत करूंगा और आगे देखूंगा कि क्या होता है। कहते हैं कि ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने उस बालक को ऐसे जवाब दिया कि जब मैं अगले स्टेशन पे उतरने की तैयारी कर रहा था, यानी जीवन पटरी से उतरने की तैयारी कर रहा था, मेरे मन में नेगेटिव विचार आ रहे थे, तब मैंने सोचा क्या पता थोड़ी और तैयारी कर लूं, अगले स्टेशन पे इससे ही गुणवान व्यक्तित्व के मेरे दर्शन हो जाए, ब्यूटीफुल लोग मेरे सामने गुलदस्ता लेकर के तैयार हो जाए। कैसे हैं कि ईश्वर चंद्र विद्यासागर कहते हैं कि मैं इस प्रकार अभ्यास करता रहा और मेहनत करता रहा और जीवन पटरी से जब उतरा तब मैंने कहा कि थोड़ी और मेहनत कर लूं, आगे दुनिया मेरा और इंतजार कर रही है। इस प्रकार मैं ईश्वर चंद्र बंदोपाध्याय से ईश्वर चंद्र विद्यासागर बनने की जो कहानी है वो बड़ी अद्भुत कहानी है। इन्होंने अपने पुत्र का विवाह अपने, अपने जीवित रहते हुए विधवा से करा करके उदाहरण पेश किया। राजा राम मोहन राय ने बाल विवाह का विरोध किया और सती प्रथा का विरोध किया, लेकिन बाल विवाह का विरोध करते हुए ही उन्होंने अपनी बेटी का विवाह बचपन में ही बाल विवाह करवा दिया था, लेकिन ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने ऐसा नहीं करवाया। इन्होंने अपने पुत्र का विवाह बकायदा विधवा से करवाया। तो वो थे ईश्वर चंद्र विद्यासागर, जिसके नाम पे विद्यासागर सेतु है। और अपन बात कर रहे थे चंबल फ्रंट की, चंबल हैंगिंग ब्रिज की। ये चंबल हैंगिंग ब्रिज कोटा में स्थित है और ये 1.4 किलोमीटर लंबा है और ये छह लेन का है। और ये जो अपना इंडिया है और यहाँ स्थित है, ये पोरबंदर से सिलचर, पूर्व पश्चिम गलियारा चलता है। सिलचर, सिलचर असम का भाग है, पूर्व का है, और यहाँ पड़ता है पोरबंदर। पोरबंदर को सिलचर से जोड़ता है। वो पहले नेशनल हाईवे था छिहत्तर, अब नेशनल हाईवे का नाम दे दिया सत्ताईस। ये नेशनल हाईवे सत्ताईस इसी हैंगिंग ब्रिज से होकर के गुजरता है, चंबल हैंगिंग ब्रिज से होकर के गुजरता है। इस प्रकार चंगंग चंबल जो चंबल है हैंगिंग ब्रिज है, उसका निर्माण गेमन इंडिया, एक कंपनी है प्राइवेट, गेमन इंडिया और कोरिया की कंपनी है हुंडई, इन्होंने मिलकर के किया है, हुंडई ने मिलकर के किया है। चंबल हैंगिंग ब्रिज टूट जाने के कारण खूब सारे जनहानि हुई थी। निर्मलजीत सिंह न्यायाधीश थे, उनकी अध्यक्षता में एक कमेटी बनी थी और इस प्रकार जो हैंगिंग ब्रिज है उनके लिए एक कमेटी बनी निर्मलजीत सिंह, और उन्होंने ये पाया कि गैमन इंडिया और हुंडई की लापरवाही के कारण है वो पुल टूटा। तो इस प्रकार hanging bridge, Chambal hanging bridge जो कोटा में स्थित है, राजस्थान का सबसे लंबा हैंगिंग ब्रिज है, छह लेन का है और नेशनल हाईवे सत्ताईस उसी से गुजरता है, जो सिलचर को पोरबंदर से जोड़ता है। इस प्रकार राजस्थान की वो नदी है जो सबसे ज्यादा उत्खात वाली है, अवनालिका अपरदन ये कोटा में करती है, बेडलैंड टोपोग्राफी बनाती है। अब अपन राजस्थान की इस चंबल नदी की कुछ सहायक नदियों के बारे में पढ़ते हैं, जितना हो सकता है इतना पढ़ते हैं। देखो ये राजस्थान है, ये यहाँ झालावाड़ है। इस प्रकार ये झालावाड़ है जो ये इस प्रकार है। यहां से एक ये विंध्याचल पर्वतमाला है। विंध्याचल पर्वतमाला के मऊ स्थान के जनापाव पहाड़ी से जब ये निकलती है और इस प्रकार ये राजस्थान के छह जिलों में बहती है। ये जो भाग है, यहां से एक नदी निकलती है जिसे यही विंध्याचल पर्वतमाला से निकलती है, जिसे कहते हैं छोटी काली सिंध। छोटी काली सिंध, छोटी काली सिंध जो नदी निकलती है वो झालावाड़ में प्रवेश करती है और इस प्रकार झालावाड़ प्रवेश करने के बाद ये झालावाड़ और मध्य प्रदेश की सीमा बनाती है और राजस्थान में प्रवेश कर लेती है ये। और राजस्थान में जहां प्रवेश करती है वो स्थान है झालावाड़ का मकेरिया।
राजस्थान में ये जहां प्रवेश करती है वो गांव है मकेरिया। ये जहां से निकलती है वो गांव है विंध्याचल पर्वतमाला का मागसी गांव। मकेरिया से प्रवेश करती है और इस प्रकार ये मकेरिया गांव के पास ही, यानी मागसी गांव के आसपास प्रवेश करके मकेरिया गांव में ये चंबल नदी में मिल जाती है। अब देखो मध्य प्रदेश से बहती है और झालावाड़ में प्रवेश करते ही जहां झालावाड़ और मध्य प्रदेश की सीमा बनाती है चंबल नदी, एकदम उस मकेरिया गांव के पास में ये छोटी काली सिंध चंबल से मिल जाती है और ये झालावाड़ के पास मिलती है। इस प्रकार ये राजस्थान की नदी हो जाती है। तो राजस्थान की नदियों में सबसे पहले जो नदी काली सिंध से मिलती है वो है छोटे काली सिंध, लेकिन ये मध्य प्रदेश में मिलती है, राजस्थान में नहीं मिलती है, मध्य प्रदेश में मिलती है। तो क्वेश्चन देखो टेक्निकल क्या होता है कि छोटी काली सिंध नदी है वो मागसी मानसी गांव से निकल झालावाड़ में प्रवेश करके मकेरिया गांव झालावाड़ के पास ये चंबल नदी से मिल जाती है। अब ये जब चंबल नदी से मिलती है तो झालावाड़ में, झालावाड़ से निकल करके मध्य प्रदेश से झालावाड़ में प्रवेश करती है और झालावाड़ से वापस एमपी में प्रवेश करती है। लेकिन ये जब ये झालावाड़ में प्रवेश करती है तो ये राजस्थान की नदी बन जाती है। इस प्रकार राजस्थान की प्रथम नदी जो चंबल नदी में मिलती है वो है छोटी काली सिंध, छोटी काली सिंध। और दाएं किनारे से चंबल नदी में मिलने वाली पहली नदी छोटी काली सिंध। लेकिन जब टेक्निकल लैंग्वेज चेंज हो जाएगी तब इसके दाएं किनारे से निकल नदी निकलती है गुंजाली नदी। गुंजाली नदी एमपी के जाट गांव से निकलती है और सिंगोली तहसील पड़ती है। एमपी के नीमच जिले की सिंगोली तहसील, नीमच जिले की सिंगोली तहसील जाट गांव से निकल करके जब ये नदी इस प्रकार आगे बढ़ती है और ये जो बढ़ती है तब ये राजस्थान में प्रवेश करती है। तब तक चंबल नदी राजस्थान में प्रवेश कर चुकी होती है और ये गुंजाली नदी राजस्थान में दौलतपुरा चित्तौड़गढ़ के पास में प्रवेश करती है, चित्तौड़गढ़ के पास प्रवेश करती है और अरनिया गांव में आकर के मिलती है। इस प्रकार चंबल नदी जब राजस्थान में प्रवेश करती है तो राजस्थान में प्रवेश करने के बाद, राजस्थान में प्रवेश करने के बाद, करने के बाद चंबल में मिलने वाली, चंबल में मिलने वाली पहली नदी यानी प्रथम नदी, पहली नदी गुंजाली नदी है, गुंजाली नदी है। तो इस प्रकार बाएं किनारे से भी पहली नदी कौन सी मिलती है? गुंजाली। अब क्वेश्चन टेक्निकल कैसे बन गया कि राजस्थान में राजस्थान में चंबल प्रवेश करने के बाद में सर्वप्रथम नदी मिलती है तो वो गुंजाली नदी। बाएं किनारे से सर्वप्रथम चंबल में मिलने वाली राजस्थान की नदी है तो गुंजाली नदी, क्योंकि एमपी के जाट गांव सिंगोली तहसील नीमच जिला से निकलती है और चित्तौड़गढ़ के दौलतपुरा गांव में प्रवेश करती है और चित्तौड़ के अरनिया गांव में ये चंबल में मिल जाती है। तब ये बाएं किनारे से मिलने वाली राजस्थान की प्रथम नदी गुंजाली नदी है जो चंबल में मिलती है। राजस्थान में प्रवेश करने के बाद सबसे प्रथम गुंजाली नदी मिलती है, जबकि छोटी काली सिंध राजस्थान की नदी है लेकिन एमपी में मिलती है, यानी इससे 200-300 किलोमीटर दूर मिलती है। इस प्रकार दाएं किनारे से तो छोटी काली सिंध मिलती है, लेकिन राजस्थान की नदी जो छोटी काली सिंध है वो पहली चंबल में मिलती है। लेकिन इस प्रकार इनके बीच में जो टेक्निकल क्वेश्चन है वो ऐसा पूछा जाएगा। फिर आती है बामनी नदी। बामनी नदी है वो हरिपुरा की पहाड़ियों से निकलती है, बेंगू चित्तौड़गढ़ से। बेंगू किसान आंदोलन हुआ था, बहुत बड़ा प्रसिद्ध किसान आंदोलन था। उन बेंगू की पहाड़ियों से निकल करके बाम नदी आगे बढ़ती है और आगे बढ़ के ये भैंसरोडगढ़ के पास में बामनी नदी है वो चंबल में मिल जाती है। इसी भैंसरोडगढ़ के पास में भैंसरोडगढ़ दुर्ग स्थित है, जहां ये बामनी नदी और चंबल नदी का संगम होता है। भैंसरोडगढ़ दुर्ग स्थित है। मैंने बताया कि भैंसरोड भैंसा सिंह और रोड़ा सिंह नामक चारण ने, भैंसा सिंह व्यापारी था। इस प्रकार ये बंजारों द्वारा बनाया गया राजस्थान का दुर्ग है और वेलोर दुर्ग कहलाता है, जल दुर्ग की श्रेणी में आता है। वेलोर दुर्ग है वो तमिलनाडु में, उस पर खूब सारे आक्रमण हुए, लेकिन वो बड़ा मजबूत किला है। इसी प्रकार ये भी एक जल दुर्ग है और मजबूत किला है भैंसरोडगढ़। भैंसरोडगढ़ महाराणा प्रताप के बड़े भाई शक्ति सिंह का ये स्थल था। शक्ति सिंह मेवाड़ की जागीरी थी, सोलह सोलह प्रथम ठिकाने थे। तो प्रथम ठिकानों में सबसे जो बड़ा ठिकाना और सोलह प्रथम ठिकानेदारों में जो स्थान पाता था वो भैंसरोडगढ़ ठिकाना था। और इस भैंसरोडगढ़ दुर्ग शक्ति सिंह की जागीरी थी और शक्ति सिंह का, शक्ति सिंह की जो छतरी है वो भी यहीं स्थित है। इस प्रकार जैसे पंच देवला कहा जाता है, पंच देवला, तो इस प्रकार पंच देवला जो उनकी छतरी है शक्ति सिंह की वो भैंसरोडगढ़ दुर्ग में स्थित है। भैंसरोड दुर्ग कर्नल जेम्स टोड को बड़ा प्रसिद्ध था, बड़ा अच्छा लगता था। कर्नल जेम्स टोड ने कहा कि मुझे यदि राजस्थान की कोई जागीरी पसंद करने की यदि नौबत आई तो मैं भैंसरोडगढ़ की जागीरी को पसंद करूंगा, क्योंकि वो इस प्रकार भैंसरोडगढ़ को स्वर्ग मानता था। अगली नदी है जो हमारी बामनी नदी के अपन बारे में बात कर रहे थे। बामनी नदी जहां मिलती है उसी के पास में भैंसरोडगढ़ के पास में चूलिया जलप्रपात स्थित है। चूलिया जलप्रपात 18 मीटर ऊंचा राजस्थान का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। यदि ऑप्शन आ जाए बामनी नदी तो टिक लगा देना, यदि चंबल आ जाए तो सेकंड ऑप्शन चंबल होगा। ये ज्यादातर चंबल का ही पूछा जाता है कि चूलिया जलप्रपात है चंबल नदी पर, जहां बामनी मिलती है उसी के पास में। फिर हमारी नदी है इज। इज नदी जहां से निकलती है वो निकलती है भैंसरोडगढ़ की पहाड़ियों से, बिल्कुल एकदम भैंसरोडगढ़ के एकदम पास से निकल करके भैंसरोड की पहाड़ियों से होकर के ये डाबी नामक बूंदी स्थान पर डाबी कांड हुआ था और डाबी किसान आंदोलन था जिसे बरड़ क्षेत्र कहा जाता था। इस प्रकार डाबी में आकर के ये इज नदी मिलती है। फिर हमारी नदी आती है कुराल नदी। ये जो है वो कुराल नदी, कुराल नदी ऊपरमाल के पठार से निकलती है। कुराल नदी ऊपरमाल के पठार से निकलती है। ये हमारा राजस्थान, ये जो राजस्थान है इस प्रकार यहां पड़ता है भैंसरोडगढ़। भैंसरोडगढ़ से लगा करके यहां पड़ता है बिजौलिया। ये इस प्रकार एक उठा हुआ पठार है बिजौलिया तक, भैंसरोडगढ़ से बिजौलिया, इसे कहते हैं ऊपरमाल का पठार, ऊपरमाल का पठार। ये भैंसरोडगढ़ जो ऊपरमाल के पठार की जागीरी है, ये जागीरी 1527 में जो खानवा के युद्ध से पहले अशोक परमार जो भरतपुर का रहने वाला था, उनके वंशजों को राणा सांगा ने दी थी ऊपरमाल के पठार जागीरी। और ऊपरमाल किसान पंच बोर्ड की स्थापना विजय सिंह पथिक ने की थी। जो विजय सिंह पथिक ने ही बिजौलिया किसान, विश्व का सबसे बड़ा किसान आंदोलन चलाया था, बिजौलिया किसान आंदोलन, और अहिंसात्मक था जो बिना किसी हिंसा के चला था और विश्व में सबसे लंबे चलने वाले किसान आंदोलन में से एक है वो बिजौलिया किसान आंदोलन। ऊपरमाल का पठार भैंसरोडगढ़ चित्तौड़गढ़ से बिजौलिया के मध्य का क्षेत्र है। तो इस प्रकार हमारी जो नदी है कुराल नदी ऊपरमाल के पठार भीलवाड़ा से निकलती है, बूंदी होते हुए ये बूंदी के बूंदी में जाकर के चंबल में मिल जाती है। अगली हमारी जो नदी है इस प्रकार जहां इनका मिलन होता है वो नदी है हमारी मेज नदी। मेज नदी भीलवाड़ा से निकलती है। भीलवाड़ा से निकल करके ये सीनपुरा, सीनपुरा है वो लाखेरी के पास में पड़ता है और लाखेरी सीमेंट उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। लाखेरी बूंदी का लाखेरी सीमेंट उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। इस प्रकार ये लाखेरी के पास में मेज नदी चंबल नदी में मिल जाती है और ये भीलवाड़ा बूंदी में बहती है। इसकी सहायक नदी है घोड़ा पसाड़ और मांगली। घोड़ा पसाड़ इसी मेज की सहायक नदी है घोड़ा पसाड़। तो इस प्रकार मांगली, मांगली नदी पर बूंदी का प्रसिद्ध भीमलत जलप्रपात स्थित है।
भीमलत जलप्रपात इसी मांगली नदी पर स्थित है। भीमलत जलप्रपात जो बूंदी का सबसे प्रसिद्ध जलप्रपात है, चूलिया जलप्रपात के बाद सबसे प्रसिद्ध जलप्रपातों में भीमलत जलप्रपात, वो इसी मांगली नदी पर स्थित है। मांगली इसी मेज नदी की सहायक है। मेज नदी भीलवाड़ा के पठार से निकलती है, बिजौलिया के पठार से भीलवाड़ा में, और बूंदी होते हुए सीन पर अलाखरी के पास में आकर के मिल जाती है। फिर हमारी नदी आती है चाकण नदी। चाकण नदी बूंदी से निकल करके बूंदी कोटा और सवाई माधोपुर में बहती है। बूंदी कोटा सवाई माधोपुर भीलवाड़ा के पास जो बिजौलिया के पठार से निकल करके बूंदी कोटा और सवाई माधोपुर, बूंदी के अंदर चाकण डैम बना हुआ है, वो इसी चाकण नदी पर बना हुआ है। इस प्रकार ये चंबल की सहायक बन जाती है। फिर बाएं किनारे से सबसे लंबी नदी चंबल की जो सहायक नदी है वो नदी है बनास, जिसे वर्णासा कहा जाता है, जिसे वर्णासा कहा जाता है, जिसे वन की आशा कहा जाता है। और ये चंबल की सहायक नदियों में सबसे बड़ी सहायक नदी है, सबसे बड़ी सहायक नदी है बनास नदी। बनास नदी जहां मिलती है वहां सामने से एक नदी आकर के मिलती है सीप नदी, और इस प्रकार यहां से चलती है चंबल नदी, इधर से आती है बनास नदी, इधर से आती है सीप नदी, और ये त्रिवेणी संगम बनाता है, जो सबसे प्रसिद्ध त्रिवेणी संगम है। ये जो त्रिवेणी संगम बनाता है वो रामेश्वर घाट स्थित है, जहां इस रामेश्वर घाट में परशुराम ने तपस्या की थी। परशुराम का स्थल कहलाता है और मीणाओं का सबसे बड़ा मेला भी लगता है, परशुराम स्थल ही कहलाता है ये। तो रामेश्वर में सीप नदी, बनास नदी और चंबल नदी सवाई माधोपुर में मिलती है। इस प्रकार ये चंबल नदी आगे बढ़ती है और यमुना में प्रवेश कर जाती है। यमुना में ये औरैया जिला मुरादगंज के पास समा जाती है। इस प्रकार आपने पढ़ा चंबल नदी पर चार बांध, पहला बांध गांधी सागर बांध, दूसरा बांध राणा प्रताप सागर बांध, तीसरा जवाहर सागर बांध और चौथा चौथा कोटा बैराज। हैंगिंग ब्रिज के बारे में पढ़ा, रिवर फ्रंट के बारे में पढ़ा और नदी का उद्गम स्थल और नदी का मुहाना पढ़ा, नदी का त्रिवेणी संगम पढ़ा और अलग अलग इस पे परियोजना जो 50-50 परसेंट राजस्थान और मध्य प्रदेश की भागीदारी है, यूपी की इसमें कोई भागीदारी नहीं है। चंबल नदी की हमने कुल लंबाई पढ़ी। चंबल नदी की कुछ सहायक नदियां हैं जो केवल और केवल मध्य प्रदेश में मिलती है और वो है शिप्रा। भारत में चार महाकुंभ भरता है, एक गंगा नदी के किनारे हरिद्वार में भरता है, दूसरा इलाहाबाद में भरता है और तीसरा इसी क्षिप्रा नदी के किनारे उज्जैन में भरता है।
तीसरा उज्जैन में और चौथा गोदावरी नदी के किनारे नासिक में त्र्यंबकेश्वर में भरता है, नासिक में भरता है। इस प्रकार चार महाकुंभ भरते हैं, उसमें से एक महाकुंभ क्षिप्रा नदी के किनारे उज्जैन में भरा जाता है। और ये उज्जैन है वो कालिदास की नगरी है और ये विक्रमादित्य की नगरी है, जो महाकालेश्वर के लिए प्रसिद्ध है। महाकालेश्वर की नगरी कहलाती है, विक्रमादित्य की नगरी कहलाती है, कालिदास की नगरी कहलाती है उज्जैन। इसी उज्जैन के अंदर क्षिप्रा नदी के किनारे दुर्गादास की छतरी स्थित है। जब अजीत सिंह ने दुर्गादास को देश निकाला दे दिया तो ये मेवाड़ गए। मेवाड़ के महाराणा राज सिंह ने उन्हें जागीरी दी और आखिर ये उज्जैन चले गए और उज्जैन इनकी अंतिम सांसें इन्होंने ली। क्षिप्रा नदी के किनारे दुर्गादास की छतरी बनी हुई है, जिसे मारवाड़ का अणविद्या मोती कहा जाता है और मारवाड़ का यूलिसोस कहा जाता है, जिसने कभी जसवंत सिंह ने कहा था कि यही वो दुर्गादास है जो कभी गिरते हुए मारवाड़ को कंधा देगा। तो एक क्षिप्रा गिरती है, दूसरी सिवान, तीसरी रेतम, सिवान, रेतम, रेतम, सिवान, क्षिप्रा, ये एमपी में मिलती है, ये चंबल में एमपी में मिलती है। इस प्रकार रेतम, सिवान और क्षिप्रा ये एमपी में मिलने वाली चंबल की प्रमुख नदियों में है, जो राजस्थान में नहीं आती है, एमपी में ही मिल जाती है। इस प्रकार अपन आगे और पढ़ेंगे।